EPS 19-5 पैंसन धारकों के लिए आज फिर ताजा खबर लेकर हाजिर हो चके हैं अगर आप भी EPS 19-5 पैंसन लाबारती हैं या फिर आप EPS 19-5 पैंसन के लिए अपलाई करने जा रहे हैं विकल्ब चुनने जा रहे हैं तो यह जानकारी आपके लिए बहुती महत्पून होने वाली है इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि EPS 19-5 पैंसन चुनने के सबसे बड़े नुकसान कोन से हैं साथ ही आपको बता दें कि EPS 19-5 विकल्ब चुनने की अंतिम तित्थी को बढ़ा कर 3 मई 2023 कर दिया गया है अब EPS 19-5 पैंसन के कौन-कौन से नुकसान आपको हो सकते हैं उसके बारे में हम आपको यहां पर तमाम जानकारी देने वाले हैं अगर आप एक पैंसन लाबारती हैं EPS 20-5 के क्रमचारी हैं तो इस वीडियो को आप अंतितक दिखते रहेगा और अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो खिरप्याव वीडियो को लाइक कर दिजिए जाल से जादा वीडियो को सेयर भी कर दिजिएगा तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं कौन-कोन इस वीडियो हैं आपकी बंध हो जाएंगी तमाम जानकर आपको देते हैं क्रमचारी भविष्या निदि संगटन यानि की EPFO ने क्रमचारी पैंसन योजना के अंतरगत ज्यादा पैंसन पाने का विकल्प के लिए जो डेड्लाइन थी वह बढ़ा दी है पहले इसकी अंतिम्त थी सरकार की तरब से तीन मार्च निर्धारित की गई थी जिसमें सभी EPFO करमचारियों को तीन मार्च तक EPS195 का जो विकल्प था वह चुनना था लेकिन साइट ओपन नहीं होने की वज़े से और काफी करमचारी थे जो विकल्प नहीं चुन पा रहे थे EPS195 का तो उसे अंतिम्त थी को बढ़ा कर अब सरकार की तरब से तीन माई कर दे गया है जिसमें आसानी से आप विकल्प चुन सकते हैं लेकिन विकल्प चुनने से पहले आपको जान लेना है कि क्या इस पैंशन के अंदरगत आपको फाइदा मिलने वाला है और क्या आपको नुक्सान होने वाला है तो इसी के बारे में हम आपको इस वीडियो में बदाने वाले हैं आप बने रहेगा हमारे साथ अंतक देखत रहेगा हलाकि इस pension में आपको यादा pension तो मिलेगी लेकिन आपको काफी ऐसे लाब होगे यादक काफी ऐसे लाब हैं जो आपके बंद हो जाएंगे आपको मिलना बंद हो जाएंगे विकल्प को लेकर बैसे जो है दोस्तो सुरू हो चुकी है और कुछ लोग इसके फाइदे गिना रहे हैं तो कुछ लोग इसे घाटा का भी सोगात बता रहे हैं कि इसमें काफी फाइदा मिलने वाला है जी हाँ दोस्तों आपको पैंसन तो बढ़कर मिलेगी लेकिन इसमें काफी नुकसान भी आपको होंगे आप कौन-कौन से नुकसान है चलिए उन नुकसान के बारे में जान लेते हैं आपसे हमारा यही निवेदन रहता है कि किरपया आप वीडियो को लाइक कर दीजें वीडियो लाइक करने का आपका एक भी रुपया नहीं करता है किरपया वीडियो को लाइक जरूर करिएगा तो यहाँ पर आप जानते हैं कि आपको क्या नुकसान होगा पीएफ का नुकसान सबसे एहम है आपको एक और रिटार्मेंट के बाद पैंसन कुछ जादा मिलेगी यानि कि अगर आप EPS 95 कविकल चुनते हैं तो आपको जादा पैंसन तो मिलेगी लेकिन जो पीएफ है पीएफ का आपको नुकसान हो जाएगा तेखिए यहाँ पर बताये गया है कि एक मुस्त मिलने वाली पीएफ की रकम कम हो जाएगी ठीक है एक मुस्त जो आपको पीएफ वाली रकम मिलती थी वह कम हो जाएगी और दूसरा नुकसान यहाँ पर यह है कि पीएफ में करमचारियों को जो चक्रवर्धी ब्याज का इस्सा एक में जाएगा वह आप जानते हैं तो यहाँ पर जो दोस्तों जो आपके पैसे की ही आपको बढ़कर मिलने वाली है ने कि आपकी कंपनी आपको देगी नए सरकारिस में कोई अधिक पैसा देने वाली है ठीक है जो भी पैसे अधिक मिलेगी वह आपके पैसे से ही भी बढ़ाई जाएगी तो यहां पर बदाया गया है कि प्यएफ का इस्सा एपिएस में जाएगा तो चकरवर्धी का ब्याज भी कम हो जाएगा वहीं एपिएस नाइटीन फाइव के ये भी नुकसान है आप कौन कौन से नुकसान है और यहां पर जान लेजिए देखे एपिएस नाइटीन फाइव को चुनने का एक और बड़ा नुकसान है कि आप जल्दी रिटारिस में नहीं होगे जल्दी आपको यहां पर रिटार्मेंट नहीं मिलेगा और इसका लाब शिर्फ उन्हीं लोगों को मिलता है जो 58 साल की उम्र तक काम करते हैं यानिके अगर आप इसमें 58 वर्ष की उम्र तक काम करेंगे तो ही आपको आगे पैंसन मिलेगी या फिर आप 10 साल तक इसमें काम लगतार कर रहे हैं तब आपको यहाँ पर लाब मिलेगा अगर आप अपनी मर्जी से 10 साल से पहले ही नोकरी को छोड़ते हैं तो सायद आपको पैंसन ना मिले के दोस्तों EPS में तुलनातमक रूप से ब्याज भी कम मिलता है और इसके अलावा एक अन्याय लाब अन्होनी की स्थिति में हैं अगर आपके पास कोई अन्होनी हो जाती है तो EPS की सारी रकम आपके नोमनी को मिल जाती है वहीं EPS के मामले में नोमनी को आधी पैंसन का हिस्सा ही मिलता है यहाँ पर कहने का ताथ पर यह है कि अगर आप EPS 95 पैंसन का ओप्सन विकल्प जो है वह आप नहीं चुनते हैं तो जो करमचारी की रकम होती है उनके नोमनी को दे जाती है पूरी रकम दे जाती है लेकिन जो EPS में यहाँ पर विकल्प चुनते हैं EPS 95 का पैंसन लेते हैं तो यहाँ पर उन्हें पूरी रकम नहीं दी जाएगी बलकि नोमनी को आधी पैंसन का ही लाब दिया जाएगा अब आप पर निर्भर करता है कि आप EPS 95 पैंसन को चुनते हैं या फिर नहीं चुनते हैं जिसमें नुकसान थे और फाइदे थे हुए हमने आपको बता दिये हैं पैंसन तो आपको इसमें अधिक मिल जाएगी इसमें कोई दोस्तो दोराय नहीं है इसमें आपकी पैंसन जरूर बढ़ेगी लेकिन जो पैंसन आपको बढ़कर मिलने वाली है वह आपके पैसे से ही आपको जानाटर अच्छी लगी होगी। अगर आपने फिए नहीं किया है, तो वीडिएो को भी आप भी लाइक कर लीजेए, आउर जागा सेथा शेर भी कर लिएगा. तो दोस्तो मिलते हैं आपको नेस्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत आप इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जूरू सब्सक्राइब कर लेज़ेगा